सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वो है रेल विकास निगम लिमिटेड, जिसे आप RVNL के नाम से भी जानते हो। तो रेल विकास निगम के अंदर आपको प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में लगभग वन परसेंट की तेजी बनते नजर आई थी और वहीं आप देखो कि छः अप्रैल को कंपनी ने वन पॉइंट सेवन सेवन रुपीज़ का आपको डिविडेंड भी दिया था। तो यहाँ पर आप देखोगे कंपनी आपको डिविडेंड दे रही है, हर साल काफ़ी हाई मुनाफे दे रही है। तो ऐसे में इस शेयर के अंदर एज ए लॉन्ग टाइम के लिए चलना I think सबसे बेस्ट रहेगा। अगर आप लोग जो अभी एक लॉन्ग टर्म शेयर ढूंढ रहे हो तो ये शेयर सबसे बेस्ट है। तो चलिए अब देखते हैं भाई इसके अंदर जो कल तेजी बनी थी उसके पीछे एक्चुअली में रीज़न क्या था और क्या यहाँ से इस शेयर के अंदर पैसा लगाएं तो अगले एक साल में क्या ये शेयर हमें सौ से डेढ़ सौ परसेंट तक के रिटर्न देगा या फिर नहीं, और इसके आगे के क्या लेवल्स रहने वाले हैं तो आपको डिटेल में बताएंगे, बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक वॉच करना। जैसा कि आप देखोगे अभी पिछले एक साल में इसने लगभग एक सौ ग्यारह परसेंट के रिटर्न दिए हैं और वहीं अगर बात करें इसके बावन वीक लो से जो कि उनतीस रुपये हैं, वहां से लगभग आप देखोगे डेढ़ सौ परसेंट की तेजी पर हमें स्टॉक दिखाई दे रहा है और प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक आपको तिहत्तर रुपये पचपन पैसे पर क्लोजिंग लेते नजर आया है, एक परसेंट के आसपास तेजी के साथ। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक के अंदर जो तेजी बनी है इसके पीछे रीजन है कंपनी को मिला है एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, ठीक है, एक बहुत बड़ा लेटर ऑफ रिवार्ड, यानी कि कंपनी को फिर से आप देखोगे एक और ऑर्डर मिल गया है। और ये ऑर्डर मिलने के बाद आप देखोगे कल के दिन स्टॉक में हमें ये तेजी बनते नजर आई थी। तो यहाँ से आगे भी स्टॉक के अंदर तेजी बनेगी। चलिए पहले जो ऑर्डर मिला है कंपनी को उसके ऊपर डिटेल में देखते हैं क्या ऑर्डर है और उसका क्या इफेक्ट स्टॉक के ऊपर आगे देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर आप देखोगे जी बिजनेस की ऑफिशियल वेबसाइट पर हमें जो ना अभी ये आर्टिकल देखने को मिला है। कल के दिन ये आर्टिकल आया था, आप देख सकते हो तेरह तारीख को दो बजकर सैंतालीस मिनट पर RVNL share jump after railway infra firm bags order north, आप देखोगे अभी वेस्टर्न रेलवे, ठीक है, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे से जो इनको ऑर्डर मिला है जिसके चलते RVNL शेयर में जंप बनते नजर आया है। तो यह है वो बड़ा रीजन। चलिए देखते हैं कितना क्या ऑर्डर हमें देखने को मिला है। तो यहाँ पर आप देखोगे भी शेयर प्राइस RVNL, तो rail Vikas Nigam limited share rose nearly three percent, कल के दिन थ्री परसेंट चला था on Tuesday after the company bagged a letter of award, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे इसकी जो कीमत है वो लगभग sixty three crore from North Western Railway, one of the zone under the Indian Railway. आप देखोगे भी इंडियन रेलवे के अंडर में जो जोन आता है उनमें से एक है नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, जहां से कंपनी को लगभग तिरसठ करोड़ का एक बड़ा लेटर ऑफ रिवार्ड मिल चुका है, यानी कि एक बड़ा ऑर्डर मिला है, जिसके चलते स्टॉक में हमें कल के दिन तीन परसेंट तक उछला। उसके बाद जो क्लोजिंग ली है वो वन परसेंट पर ली है। तो चलिए भाई अब देखते हैं इसके आगे के टारगेट। तो ये है वो न्यूज।
तो यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक के अंदर हम जो अभी मार्च मंथ से ही तेजी बनते नजर आ रही है। यहाँ पर आप देखोगे मार्च के एंड में ये तेजी बनते नजर, और ये तेजी आप देखोगे अब हमें जो है ऊपर में काफ़ी शानदार देखने को मिली है। तो यहाँ से आप देखोगे स्टॉक अपने नियर ब्रेकआउट लेवल के आसपास है, जो कि पिचहत्तर रुपये सत्तर पैसे का इसका बन रहा है। जी हाँ, पिचहत्तर रुपये सत्तर पैसे का इसका ब्रेकआउट है। अगर स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करता है तो स्टॉक में बनेगा एक गजब का ब्रेकआउट और फिर स्टॉक आपको अपनी न्यू एक न्यू बाउंड वीक हाई की तरफ बढ़ते नजर आएगा। तो यहाँ से आप देखोगे अगर बात करें इसके वन ईयर के चार्ट्स की, तो यहाँ पर आपको वन ईयर के चार्ट्स के ऊपर जो स्टॉक है वो अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर निकलते नजर आ सकता है। जी हाँ, यहाँ पर आप देखोगे लगभग 86%, 86 है पता नहीं भी, 80%, 80 रुपये के ऊपर में इसका जो है बावन वीक हाई है। तो वहाँ से आप देखोगे स्टॉक में इस लेवल से एक बिग ब्रेकआउट बनते नजर आएगा। ट्रेंड लाइन के अभी भी स्टॉक नीचे में है, बट जो सपोर्ट है वो आपको दिखा देते हैं अभी। अगर सपोर्ट की बात करें तो लगभग जो सपोर्ट बना हुआ है यहाँ पर आप देखोगे नीचे में सपोर्ट रहेगा हमारा अड़सठ रुपये बहत्तर पै-, पच्चीस पैसे का। जी हाँ, अड़सठ रुपये पच्चीस पैसे का इसका स्ट्रांगली सपोर्ट है। स्टॉक इस लेवल के ऊपर काफ़ी बार सपोर्ट हमें लेते हुए नजर आया है, तो एक अच्छा सपोर्ट है। अगर सपोर्ट को ब्रेक करेगा तो स्टॉक में एक बिग फॉल भी बन सकता है, जैसा कि आपको इस लेवल पर देखने को मिला था। यहाँ पर आपने देखा भी सपोर्ट को ब्रेक किया तो एक बड़ा ब्रेक स्टॉक में हमें जो है अभी ब्रेक डाउन देखने को मिला। इस लेवल पर ब्रेक किया तो यहाँ पर भी एक बड़ी करेक्शन स्टॉक में आई। तो इसी प्रकार आप देखोगे स्टॉक हाल फिलहाल आपको ब्रेकआउट लेवल के आसपास देखने को मिल रहा है, कंसोलिडेट जोन में आया है लास्ट में जाकर आप देखोगे तो यहाँ से स्टॉक के अंदर जो है अभी एक अच्छी मोमेंट्स बन रहे हैं इन्वेस्ट करने के। तो यहाँ से अगर आप लोग स्टॉक में इन्वेस्ट करके चलते हो तो ये ब्रेक होगा स्टॉक जल्द ही ऊपर की तरफ, और ऊपर में स्टॉक फिर आपको जो है अभी 100 प्लस के लेवल दिखाएगा। ये होने वाला है क्वार्टर फोर के बाद, तो बेस्ट मौका है स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करने का और लॉन्ग टाइम के लिए चलने का। नीचे में आप देखोगे सपोर्ट हमारा रहेगा अड़सठ रुपये पच्चीस पैसे, जो कि स्ट्रांगली सपोर्ट है, इससे नीचे स्टॉक नहीं निकलेगा। और ऊपर में आपको जो है अभी पिचहत्तर रुपये सत्तर पैसे का इसका लेवल देखने को मिल रहा है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you for watching the video.